स्वागत है, आप सभी लोगों का मेरे चैनल S2T में आज के शो, कैमरा टूजडे में हम बात करेंगे थर्ड पार्टी लेंस के बारे में तो आईए जानते हैं तो सबसे पहले ये समझे कि फोटोग्राफी में लेंस ही डिफाइन करता है कि आपको फोटो कैसा आएगा अगर आप चाते हैं कि फोटोग्राफी का सोल क्या है तो वो लेंस होता है एक बेस्ट फोटोग्राफर को भी आप एक कचरा लेंस दे दीजेगा, वो कचरा ही बना पाएगा, मतलब उसका experience का कोई मतलब नहीं है, अगर एक अच्छा लेंस दे देते हैं एक नौसिखिय को, तो सौ फोटो लेगा, तो साइद एक का दुख का बहुत अच्छा निकल जा आप वेडिंग करना चाहते हैं कि स्पोर्ट करना चाहते हैं, आप अर्खिटेक्चर फोटोग्राफी करना चाहते हैं, कि आप मैक्रोफोटोग्राफी करना चाहते हैं, उस हिसाब से एक औजार खरीद रहें, इसलिए कहा जाता है, इतने सारे लेंस परनाने का यही मतलब ह आपको इतने सारे लेंस चाहिए यह कभी मत सोचिगा कि अगर आप इंटर्चेंजबल लेंस लेंस खरीद है तो आपको चाहिए नहीं ऐसा कुछ नहीं है बस आपको क्या चाहिए उसका आप देख लिजे कि जैसे मालीजी अगर आप जनल परपस फोटोग्राफिक करना चाहत अगर आप पैसा देखना चाहते है कि कितना पैसा लगता है तो यहीं पैसा फोटोग्राफर कर जाता है अगर आप फोटोग्राफर से पूचिए जो क्या काफी साल से काम कर रहें चाहिए वो स्पोर्स फोटोग्राफिक हास करके उनका तो सब बहुत महेंगा लेंस आता है वो लोग या वेडिंग फोटोग्राफी तो उनका कैमरा बोड़ी इतना सस्ता हो जाता है कंपेर टू कि अगर आप उनका कैमरा बोड़ी उनका खराब गए तो उनको टेंशन भी नहीं होता है मतलब धड़ाक से एक नया निखालें खिल रखनेंगे तो बैंड बजी हुई थी कि इतना महेंगा लिया लेकिन उसके बाद मैंने एक और लेंस लिया यह नॉर्मल लेंस है यह 30,000 का पड़ गया यह भी 35 का ही पड़ा तो अब आप समझी कि अब मेरे पास सिर्फ दो ही लेंस मैंने भी तक खिर दा है और हो यह गया कि मेरा कैमरा बॉड़ी अपसास्ता पड़ने अलग गया मतलब यह दोनों का दाम मिला कि कैमरा बॉड़ी मेरा सस्ता ही है फुटबाल आ जाता है उनका लेंस तोड़ने फोड़ने के लिए उनको रखना ही पड़ता है प्लस अलग-अलग प्लस के लिए अलग-अलग टाइप के लेंस आते हैं तो जैसे क्रिकेट के लिए लग तरका लेंस चाहिए आपको फुटबॉल के कंपेर में क्रिकेट फुटबॉल तो लगबग एक ही जैसा लेंस चले है लेकिन आप बास्केट बॉल कॉपी कर रहे हैं तो आपको अलग लेंस चाहिए क्योंकि दूरी कम हो जाती है तो इस कारेंट सेब समझें आपका लेंस में ही में पैसा जाएगा कैमरा बॉडी कर तो कोई आपको टेंसर नहीं है लेंस आपका दीरे दीरे बहुत पैसा खाएगा इसी रहे हमेशा मैं आपको बोलता हूं कि कैमरा सिस्टम खरीदने से पहले आप लेंस चेक कर लीजे कि आप क्या करना चाहते हैं च्या वो लेंस है क्या वो लेंस सही दाम में तो first party lenses के बारे में समझते हैं आप यह समझे कि जैसे Canon और Nikon के बारे में यहां आप से बात करना चाहूंगा कि अगर आप सोचते हूं कि वो Canon आपको DSLR बेच के पैसा कमा रहा है नहीं है वो DSLR बहुत कम profit में बीच रहा है तो जैसे माले यह DSLR मेरे को साथ जार में या पच कालती है समझी मतलब अगर आप Canon के factory में जाएगा और देखिएगा कि profit कहां से रहा है तो उनका profit generally lens factory से आता है camera body factory से नहीं आता है तो इसलिए यह lenses बहुत महेंगा था क्योंकि main profit यहीं से नहीं चोड़ते हैं दूसरा जो कि यह इतना महेंगा रख रहे हैं तो कोशिश करते हैं और generally succeed भी हो जाते हैं कि यह best in class मतलब अगर यह lens में जितना optical performance है कितना मतलब sharpness है जितना contrast है जितना micro contrast है जितना dynamic range है यह सब lens पर फरक पड़ता है कि अगर lens आपका खराब सा खासकर कि micro four third में तो बहुत हुआ कि कुछ जादे जदा aperture का आ गया लेकिन vignetting इतनी खराब लेकिन कोशिश की जाती है कि best in class बनाया जाए फिर generally यहीं इनका main खर्चा हो रहा है तो ऐसा नहीं बनाते हैं कि कांच के तरह तूट जाए मतलब कुछ कुछ तो इतने मजबूत होते हैं कि गिर जाय सीधे मतलब अब ट्राइपोड से गिर जाय तो भी बचा रहा जाएगा मतलब एकदम हश्ट पुछ आप सुनते ही होंगे नाइकॉन का ग्लासर तो 30 में 30 साल तक चलता है और कैनन का एल ग्लास को सब लोग कहते हैं टैंक जैसा बनाया गया है और सोनी का जो जी मास्टर है जो इसका प्राइम एडिशन है वो भी उतना ही महिंगाता है और इसका सपोर्ट काफी ज़रूरी है जैसे आप माली किसी ओलंपिक इवेंट पर जाईएगा या कोई बहुत बड़ा स्पोर्स इवेंट है जनरली उसके बाहर आपका समझिये नाइकॉन और कैनन एक दुकान कुल कर रख देगा और खुब सारे लेंस को रखा रहेगा बैकप में क इमानली को फोटोग्राफर आया जो कि प्रो सपोर्ट खजदा हुआ है अगर माई उसका लेंस पर जूता पड़ गया या लेंस पर कोई प्लेयर भीड़ गया या लेंस पर क्रिकेट का बॉल लगे लेंस पर टूटा धड़ाक से वो जाएंगे और सीधे बोलें हमको तुर लेंस का लेंस का यह सब सपोर्ट कोशिश करती है कि Nikon और Canon दे तब ही क्योंकि मतलब बहुत यह लोग चार्ज कर रहे हैं बहुत ज्यादा पैसा ले रहे हैं तो कुछ तो देना पड़ेगा न मतलब सीधे सीधे तो लूट नहीं सकते और दूसरा आप यह समझी है कि जैसे कैमरा बॉड़ी जो होती है उसे मतलब कोशिश किया जाता है हर दो साल में रिफ्रेश किया जाए कभी कभी चार साल कभी कभी पांच साल लेकिन अगर आप एक पूरा Canon का देखे हर साल कुछ ना कुछ रिलीज हो रहा है मतलब ज़रूरी नहीं के फुल फ्रेम है तो अगले दीमे बदला जाता है जैसे माल यह एक लेंस है जैसे इसी लेंस का 70-300 का एक पुराना वर्शन है वो लेंस इससे दस साल पहले आया था अब जाके इसको बदला गया है तो आप बोलोगी इसको हम खरीदने में कि वेट ना करें कि मतलब अगला तुरंत रिलीस कर गी है तो नहीं ऐसा नहीं करेंगा यह हमेशा लेंस को बहुत गाप के बाद निखाल जाता है पांच साल से पहले तो करते ही नहीं और पांच साल घृमार कभी किया जाता जब लेंस बहुत खराब ने बहुत निकल गया मालने जे कि कोई likes अबक्षी को गिटेस्टिंग कि गया हाँ अगर हो गया है पांस चाल से जादा हो चुका है तब आपको सोचना पड़ेगा लेकिन जनरली जैसे मार्क 2 है किसी लेंस का तो मार्क 3 आने में बहुत टाइम रहता है तो आप टेंशन मतलीचे लेंस बहुत धीरे-धीरे साइकल किया जाता है ऐसा नहीं है कैमरा ब नहीं करते हैं जैसे मैंने यह लेंस दिखा रहा हूं तो इस लेंस का मतलब अगर आप सिंगमा या टैमरॉन में खरीदना चाहते हैं तो लगभाट आपको 9000 देना पड़े इसमें खरीदने के लिए लगभाट 40 देना पड़ता है तब समझ सकते मतलब बहुत तकलीफ होता है इस तरह का लेंस खरीदने में तो थर्ड पार्टी ही सब को क्यों नहीं खरीदना चाहिए अगर इतना जाद आपका इसा का अंतर है तो पहले यह समझे कि खास करके नाइकॉन और कैनन में तिगडम यह है कि यह लोगों ने अपना लेंस का जो अल्गोरिदम यह कभी खो अब से वायब्रेशन रिडक्श음 वह ऐलेक्ट्राणिक इरह ऑपार्चर कंट्रोल इलेक्राओक हो गया तो जितना जितना चीज इलेक्ट्राणिक होता चला गया प्रॉब्लम हुँँ हो गई कि जो मेनिफक्चर्स हैं इनके पास नहीं तो पुरांगे ने से सीमा पुरान आपको सिंग्मा में फोन कीजिए आप दुकान में आई है तो हम इसका फर्मवेर यह सम्में भी फर्मवेर होता है उसको फर्मवेर अपडेट कर देंगे तो नए कैमरा क्ली बनाए गया यह सब तिगडम आपको फर्स्ट पार्टी में कभी नहीं होता और मान लिजे कि आप कोई नया कैमरा में कोई नया सिस्टम है जिसके चालन मालवीन को वाय मतब थोड़ा सा दिक्कत होगा यह लोग अपने ही फॉर्मवेर में यानि की कैमरा बॉडी में जो फॉर्मवेर होता उसी में लेंस के बारे में तिगड़म लगा के रख देते हैं तो आपको ऐसा नहीं क क्योंकि अगर आप बॉडी बदले तो बॉडी के लिए हिसाब से वह सिग्मा कोशिश करें दोबारा रिवर्स इंजीनियर करने का और फॉर्मवेर बनाने का बना ली तो आपको अपडेट मिल जाएगा लेकिन यह सब तिगड़म आपको समझना पड़ेगा सोनी एकलोती क अगर सोनी एक रहा है और से सबलोक के सब्सक्रत करें यह ज़म अवडगा यह पांच लाकी यह शह सक जाने हमखर चाईय आपके सब्सक्रत आपको सब्सक्रत करें देंगे लेकिन गर माली क।ष सस्ता लिंश खर और छोड़ यह से कंया नहीं ठीक्स पर वह तो सोनी को घरी आएगा कि यह सोनी का कैमरा अच्छा नहीं जलता तो इसकार से सोनी बोला कि देखो हम सस्ता लेंस बनाते ही नहीं हम हटाई देते हैं हम ऐसा लेंस बनाते हैं जो प्रोफेशनल के लिए बने एक दम बेस्ट क्वाल्टी बना हम मतलब सिफ एकी चीज पर ध्यान और यह सब जो कंपनी हैं सिग्मा टुकिन वोइट लेंडर टैमरवन आप लोग अपना सस्ता लेंस पना लेकिन हम आपको देदेदेने डेटा कि आप कच्रा मत बना दो तो इससे आपको समाझना पड़ सकता है खासकर के नाइकोन और कैनन में आपको बहुत जहमेला हो सकत अब यह लेंस लगाए एकडम फुक्स नेगर रहा है तो ऐसा होता है कम ही होता है आजकल तो लेकिन होता है और सिग्मा में तो आपको बता है कि यूस्बी डॉक खरीदना पड़ सकता है तो इसलिए अगर आप थर्ड पार्टी लेंस खरीदना चाहते है तो प्लीज ऐसा देखिए जहां पर वही बॉड़ी इस्तमाल किया गया जो आपके पास है दूसरा क्योंकि यह लोग कम दामकर पर देते हैं इनका क्वालिटी कंट्रोल एक लेंस के बाद से दूसरे लेंस में बहुत कम होता है मतलब मैंने आपको बता है कि वह सब लेंसे प्रोफेशनल के ह आपसे बनाया जा रहा है और उसमें नाइकॉन और कैनन का ही फाइदा होगा उनको सर्विस देना है तो उनके लिए फाइदा होगा कि अगर लेंस ना टूटे और उनका लेंस खराब ना हो तो कोशिश की जाती कि वह एक्दम बेस्ट सर्विस दें यहां पर मतलब दाम ही बार हुआ है जो कि फाय्म कभी नहीं होगा लेकिन फर्स्ट पार्टी में होगा तो पहले सपोर्ट का चांसस दे दाला रहता है दूसरा बहुत कम मिलता है बतलब अगर वहां 100 में 10ग यहां पेr 50गाशन प्रब्लम आ जाता है इसी लिए इस बात को आप ध्यान रखिए लेकिन एतना सब जमेला जहिलने के बाद आपको एक फाइदा मिलता है कि इसका दाम बहुत competitive होता है और कभी-कभी तो यह लोग ज्यादा फीचर दे देते हैं जो कि आपको मिलेगा ही नहीं जैसे कि मैं आपको एक simple example देना चाहता हूँ कि टैमरान का एक lens में जो बहुत पसंद आया है जो 24-70 है यह full frame lens है f2.8 fixed aperture है ठीक है बहुत बढ़िया कोई दिकत लिए दाम इसका लगभख यह 89,000 है अब अगर आप Nikkor का लेन में देने लगा लेकिन vibration reduction नहीं देते हैं यह देता है तो समझ रहें ऐसा नहीं होता है कि third party हमेशा कच्रा बनाती है पहले ऐसा होता था कि third party क्योंकि सब्ची मैनुवल था तो तीगड़म नहीं लगता था लेकिन जैसे से electronic बढ़ता गया तीगड़म उनका जमेला बढ़त तो जैसे यह लेंस आप लेते हैं तो जितने लोग इसको टेस्ट किया है कि सब बोलतें कि नाइकरन कैना अगर माली यह 100 यह लगभग 95 और लगभग पहुंची गया है और इतना यह कम दाम है कि आप दो खरी ली जैके ठीक है आपका एक माली यह कभी टूट फुट गया को बॉड़ी आपके पास है प्लीज नहीं तो कई बार सिग्मा के साथ ऐसा हुआ है कि आप लेंस खरीद लिए और वो आपके बॉड़ी में नहीं काम कर रहा है आपको सिग्मा में फोन कीजिए सीधे वले सर वह यूसबी डॉट खर लिए साढ़े 5000 कर तब जाके आपका मत्स कि आपके खरी लोग खुश रो गया तुक्का मारने वाला होता है इसलिए जासे मेरा पहला लेंस जो मैं इस्तमाल कर रहा हूं वह थर्ट पाटी यह लेकिन दूसरा लेंस लिए वह थर्ट पार्टी नहीं था ऐसा नहीं कि इसमें कोई दिक्कत है लेकिन ए इस मतलब 10-30,000 उतना जादा नहीं था दूसरा इसमें कुछ features थे जो मुझे चाहिए था जैसे कि इसमें electronic focus ring है तो मतलब focus whole time manual override कर सकता हूँ दूसरा इसका autofocus speed भयानक है भयानक autofocus speed है तो ये था मेरा presentation third party और first party lens के against में ताकि आपको कुछ समझ में आये हो मुझे उमीद है कि आपको अच्छा लगा हो कुछ सीखने को मिला हो अगर ऐसा है तो like कर दीजिए नहीं है कोई बात ने आप dislike कर सकते है मैं कहूंगा कि आप comment लिखिए कि अगले episode में आप क्या देखना चाहेंगे अगर आप share कीजिए दोस्त